देखिए, एक इससे पहले कि हम इस श्लोक पे कुछ बोलें, मैं एक विचार कर रहा था कि हमारी मुक्ति और बंधन के लिए इस जगत में बहुत सारी वस्तुएँ हैं, लेकिन जब तक हम श्रवण नहीं करते, हमको पता नहीं चलता कि किस चीज़ से मुक्ति हो रही है और किस चीज़ से बंधन हो रहा है। समझ रहे हैं ना मेरी बात? दाल चावल खा रहे हैं सान सान करके तो पता नहीं चल रहा है कि बंध जा रहे हैं, और भगवान का प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं तो पता नहीं चलता है कि मुक्त हो जाते हैं। तुलसी जी को देखना, नाम जप करना, भगवान को प्रणाम करना, ये तो बहुत आसान कार्य है, लेकिन जब तक व्यक्ति श्रवण नहीं करता है वह इनके महत्व को नहीं समझ पाता और बड़ी आसानी से अपनी मुक्ति को छोड़ देता है। आसानी से मुक्ति प्राप्त नहीं करता है, आसानी से मुक्ति को त्याग देता है <laughs> क्योंकि पता नहीं है, तो इसलिए सुनना बहुत जरूरी है। तो कई बार लोग बोलते हैं, भाई तुम लोग जप कर रहे हो, तुम्हारा मन तो लग नहीं रहा है, केवल जीभ से HareKrishna HareKrishna बोल रहे हो, तो प्रयोजन क्या है, क्या क्या फायदा होगा? तो वैसे तो कुछ भक्त जानते होंगे और कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे, तो सबके लिए बोल रहा हूँ ये, नाम में केवल जीभ ही लग पाई तो क्या कुछ लाभ है? अगर जीभ लग रही है उच्चारण करने में तो क्या जीव को कुछ लाभ है? ये बहुत प्रसिद्ध श्लोक है, यहाँ सुंदर तरीके से दिखाया गया है। कपिल देव भगवान भगवान के अवतार में अपनी माता देवहूति को उपदेश दे रहे हैं और क्या बोल रहे हैं देखिए। अहो बत श्वपचतो गरियान यज्जिह्वा अग्रे वर्तते नाम तुभ्यं ते पुस्तपहस्ते जुहुवुः सस्नुरार्या ब्रह्मानुचुर नाम गृणन्ति ये ते। अहो बता, तो इतनी संस्कृत सब समझ ही गए होंगे, कितने आश्चर्य की बात है। अहो अलम श्लाघ्य, इसी प्रकार से अहो बता, कितना आश्चर्य की बात है। क्या आश्चर्य कह रहे हैं? श्वपचतो, श्वपच किसी कोई व्यक्ति कुत्ता खाने वाले क्या भी क्यों ना पैदा हुआ हो, अतो गरियान, वह गरियान है, श्रेष्ठ है। तो अब बोल रहे हैं, ये तो नहीं बोल रहे हैं किससे श्रेष्ठ है, अर्थात ब्राह्मण से भी श्रेष्ठ है। अच्छा, क्या बात कर रहे हैं, कुछ देख के बोलिए। नहीं नहीं, हम देख के ही बोल रहे हैं। क्यों? यद जिह्वा अग्रे, जिसके जीव के अग्रभाग पे, HareKrishna HareKrishna, जीव के अग्रभाग पे वर्तते होता है नाम। नाम शब्द यहाँ पे एक वचन में एक नाम होता है, और तुभ्यम का आशय यह है कि वह कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए नाम उच्चारण करना है। मेरे से एक गलती हो गई, मैंने फोटो देख करके भ्रमित हो गया, क्षमा कीजिएगा। यह है माता देवहूति कपिल देव को बोल रही, कपिल देव माता देवहूति को नहीं बोल रहे। <laughs> पिक्चर देखकर मैं भ्रमित हो गया, क्षमा कीजिएगा। ये माता देवहूति कपिल देव को बोल रही कि हे भगवान, कितने आश्चर्य की बात है कि आपका एक नाम भी कोई उच्चारण कर रहा है आपको प्रसन्न करने के लिए, जीव के अग्रभाग पर उसका नाम, आपका नाम आ रहा है, तो वह तो कुत्ता खाने वाले से भी श्रेष्ठ है।
अरे भाई, कुत्ता खाने वाले के कोई पैदा हुआ तो, तो पाप किया होगा ना। आप ऐसे क्यों कह रहे हैं कि ब्राह्मण से भी श्रेष्ठ है? तो कह रहे हैं तेपुस्तप, क्योंकि नाम उच्चारण आ रहा है तो समझ लेना चाहिए कि उसने सारी तपस्याएँ कर ली हैं। समझ रहे हैं? जुहवु सारे होम यज्ञ इत्यादि कर लिए हैं। सस्नु सारी पवित्र नदियों में स्नान कर लिया है। शब्द मुश्किल नहीं है स्मरण करने में। आर्य, एक आर्य के लिए जो भी आवश्यक है संस्कारित व्यक्ति के लिए वह कर लिए हैं। ब्रह्म का मतलब होता है वेद, ब्रह्मानुचुर मतलब वेदों को बार बार पढ़ लिया, द्विवेदी, चतुर्वेदी, पंचवेदी, और पंचवेदी तो नहीं होता, मतलब सारे <laughs> वेदों को बारंबार पढ़ लिया है। ठीक है कि नहीं? ऐसा क्यों बोल रहे हो? नाम गृणंती ये थे, क्योंकि वह आपका नाम उच्चारण कर रहे हैं। श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद का तैंतीसवें अध्याय का सातवां श्लोक। लेकिन श्रील प्रभुपाद जी इस तात्पर्य में दो बातें समझाते हैं। एक, व्यक्ति को यह भावना नहीं होनी चाहिए कि मैं भगवान बन जाऊंगा। दूसरा, धंधे के लिए, पैसे के लिए नाम उच्चारण नहीं करना चाहिए, ये नाम अपराध है। तो फिर नाम की शक्ति हमको पूरी प्राप्त नहीं होती, क्योंकि भगवान का नाम हमसे अप्रसन्न होता है इस तरह से। वो एक व्यक्ति है, लेकिन अगर निरपराधिक रूप से नाम उच्चारण कर रहा है तो उससे श्रेष्ठ कोई व्यक्ति नहीं है। प्रभुपाद वहां बताते हैं कि हरिदास ठाकुर जी को भोग मतलब श्राद्ध पात्र अर्पित करके श्रील अद्वैताचार्य जी कहते हैं कि मैंने करोड़ों करोड़ों ब्राह्मणों खिला दिया, क्योंकि आप इस प्रकार के शुद्ध भक्त हो जिसको मैं ये भगवान का प्रसाद दे रहा हूं। तो समझ में आ रहा है कि अगर किसी व्यक्ति को गरियान श्रेष्ठ बनाना है तो क्या करना होगा? हरे कृष्ण मंत्र का स्पष्ट उच्चारण करना होगा। ठीक है। और इसमें उदाहरण और भी दिया गया था कि मान लो कोई व्यक्ति जज है तो स्वाभाविक सी बात है कि उसने क्या कहते हैं एलएलबी कर रखा होगा पहले से। तो उसी प्रकार से कोई आज नाम जप कर रहा है तो यह स्थिति अपने आप नहीं आ गई है, अभी तो उसने पूर्व जन्म में सारी तपस्या कर ली, इसलिए जीभ से स्फुरित हो रहा है हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। लेकिन इससे दो शिक्षाएं और प्राप्त हो रही है। एक, नाम उच्चारण करने में आलस नहीं करना चाहिए। जैसा बोला गया है हरे कृष्ण मंत्र, इसके एक एक अक्षर को ठीक बोलना चाहिए। एक एक नाम में इतना लाभ है, बताइए। और दूसरा, अब आप सोचिए कि जो व्यक्ति जप करते समय सो गया उसका कितना नुकसान हो गया <laughs> है कि नहीं। और कभी विचार कीजिए कि कोई पंडित जी आपकी शादी करवा रहे हैं, मतलब मान लो किसी की शादी करवा रहे हैं और उसमें साहा करते हा हा करते करते सो जाए तो आप गुस्सा नहीं हो जाएंगे, क्या कर रहे हो, या क्या करते समय सोते हो। तो इसलिए भले उसका मन न लग रहा हो लेकिन उच्चारण तो करना चाहिए ठीक से। तो इसलिए मंत्र जप में उच्चारण बहुत महत्वपूर्ण है, सभी लोग अच्छे से उच्चारण करते हुए कीजिए। केवल उच्चारण करने का सलाह है, और उसमें भी अगर आपने गंभीरता से सुना, मंत्र का अर्थ का विचार किया, उसका तो कहना ही क्या। ठीक है। केवल जीभ से क्या जिह्वा स्पर्शे आचंडाले सबक उद्धारे, केवल जीभ से स्पर्श करने मात्र से चंडाल पर्यंत व्यक्ति का उद्धार करने वाला है। तो फिर पुण्यात्मा का तो कहना ही क्या। हरे कृष्णा।